हेलो दोस्तों, welcome to Rupi's Kitchen. I hope आप सभी अच्छे होंगे। आज Rupi's Kitchen में बनने वाला है कटहल की सब्जी। आजकल कटहल का सीजन है तो मैंने सोचा क्यों ना कटहल की सब्जी बनाई जाए। चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि आपको मेरी ऐसी ही नई वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें।
सबसे पहले हम यहाँ पे कटहल को कट करेंगे। ये जो कटहल है मेरे गांव से आया हुआ है, ज्यादातर मार्केट में कटा हुआ कटहल मिलता है। तो मैं आपको बताऊंगी कि कटहल कैसे कट करते हैं। सबसे पहले हमें चाकू में जो है सरसों का तेल लगाना है, थोड़ा हाथों में लगाना है। तेल लगाने से क्या होता है कि इसमें अंदर से जो है सफेद चिपचिपा लिक्विड निकलता है, वो जो है ना चाकू में लगेगा ना हाथों में, इसीलिए हमें तेल लगाना होता है। अब इसे अच्छे से कट कर लेंगे। ये देखिए, ये थोड़ा सा पका हुआ है अंदर से, पर ये ज्यादा नहीं पका है, हम इसकी सब्जी बना सकते हैं। अब इसे अच्छे से कट कर लेते हैं। कटहल को बीच से कट करने के बाद अब इसका जो बाहर का छिक्कल है इस तरीके से निकालेंगे। ये देखिए, ये बहुत आसानी से निकल जाता है जब आप इसको इस तरीके से कट करेंगे तो। बस सारे छिक्कल को निकाल लेते हैं और बीच बीच में आपको तेल लगाते रहना है हाथों में और चाकू में। यहाँ पे तेल सिर्फ सरसों का यूज करना है और कोई तेल नहीं लगाएंगे। अब मैंने इनको अच्छे से कट कर लिया। अब इसके रेसे हम इस तरीके से निकालेंगे। पतला पतला रेसा निकालते हैं इस तरीके से तो सब्जी ज्यादा अच्छी बनती है और मसाला जो है अच्छे से सारे सब्जी में मिक्स होता है। अगर आप मोटे मोटे कट करेंगे तो मसाला जो है अच्छे से मिक्स नहीं होता है। ये हम ड्राई सब्जी बनाने वाले हैं, इसलिए हमें इसे बारीक कट करना है। इसका जो ये कटहल का बीज है इसे भी हम अच्छे से छिलके इसमें डालेंगे। ये बहुत टेस्टी होता है, मूंगफली जैसा टेस्ट करता है ये। तो अब इसके छिक्कलों को भी हम इस तरीके से बारीक करके कट कर लेंगे। ये देखिए, कटहल हमारा अच्छे से कट हो गया है। इस तरीके से हमें पतला पतला कट करना है। अब हम कटहल के बीजों को छील लेते हैं। हमें इस तरीके से इसका छिक्कल निकालना है बाहर का और बीज से हम इसे कट करके उस सब्जी में डालेंगे। कटहल की सब्जी बनाने के लिए हमें चाहिए होगा बारीक कटा हुआ लहसुन, बारीक कटा हुआ अदरक और फ्रीली कट किया हुआ टमाटर और बारीक कटा हुआ प्याज। और हमें इसमें तो 1.5 चम्मच या 2 चम्मच करीब हमें जिंजर गार्लिक पेस्ट भी चाहिए होगा, रॉ अदरक और लहसुन भी और पेस्ट भी। और कुछ गरम मसाले चाहिए होंगे, जैसे कि 3 से 4 लाल मिर्च चाहिए और एक बड़ी इलायची चाहिए और जावित्री, 2 हरी इलायची और दालचीनी और 3 से 4 हमें यहाँ पे को तेज पत्ता चाहिए। और कुछ बेसिक मसाले चाहिए जैसे कि धनिया, नमक, हल्दी, लाल मिर्च और garam masala. और सबसे पहले हमें क्या करना है, कटहल को धोएंगे। तो कटहल को धोने के लिए हमें बॉईल करना होगा पानी। सबसे पहले हमें कढ़ाई में डालना है, कढ़ाई भर के हम पानी डालेंगे इसमें।
अब इसमें डाल देंगे हम कटहल। कटहल जो है ठंडे पानी से नहीं धुलता है, ये हमें गुनगुने पानी में धोना होता है। इस तरीके से जो है कटहल को हम पूरा पानी में डुबोएंगे और हाई फ्लेम में इसे अच्छे से बॉईल करेंगे। ये देखिए कटहल का कलर जो है थोड़ा चेंज हो गया, इसका मतलब ये अच्छे से बॉईल हो गया और अच्छे से धुल भी गया है। तो अब इसे हम अच्छे से छान के जो है निकाल लेंगे एक परात में। कटहल को हमें गुनगुने पानी में इसलिए बॉईल करना होता है क्योंकि इसमें जो चिपचिपा लिक्विड होता है इससे जो है साफ हो जाता है, ठंडे पानी में ही साफ नहीं होता है। सारा कटहल हमने निकाल लिया है। अब इसके लिए मसाला बनाते हैं। हमें क्या करना है, एक कढ़ाई में डालना है थोड़ा सा ज्यादा तेल, क्योंकि कटहल की सब्जी ज्यादा तेल में ही अच्छी होती है। तेल को गर्म होने के बाद इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ लहसुन और बारीक कटा हुआ अदरक और डाल देंगे इसमें garam masala, तेज पत्ता, लाल मिर्च, दालचीनी, बड़ी इलायची, छोटी इलायची और जावित्री। अब इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा हल्का सा फ्राई होने के बाद अब इसमें डाल देंगे हम बारीक कटा हुआ प्याज। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। फ्लेम को हाई रखेंगे और अच्छे से इसे फ्राई कर लेंगे। प्याज को हल्का फ्राई होने के बाद इसमें 1.5 चम्मच करीब जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे और इसे भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ा सा हम इसे फ्राई कर लेंगे अच्छे से। ये देखिए जिंजर गार्लिक और प्याज अच्छे से भून गया है। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। 1.5 चम्मच करीब इसमें डालेंगे हम नमक और 1/4 चम्मच हल्दी और 2 चम्मच करीब इसमें डालेंगे हम धनिया पाउडर और 1 चम्मच लाल मिर्च और थोड़ा सा garam masala और 1 चम्मच डालेंगे आमचूर पाउडर। अब इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेना है और लो फ्लेम में मसालों को अच्छे से पहले पका लेंगे। मसालों को थोड़ी देर पकने के बाद अब इसमें डालेंगे हम बारीक कटा हुआ टमाटर और इसे भी हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है और थोड़ी देर के लिए टमाटर को अच्छे से पका लेना है। ये देखिए टमाटर जो है अच्छे से पक चुका है। अब इसे अच्छे से मैश कर लेना है हमें।
टमाटर अच्छे से मैश हो गया। अब इसमें डाल देंगे हम जो हमने बॉईल किया हुआ कटहल था उसे डाल देंगे। अब इसे कर लेना है हमें अच्छे से मिक्स। मसाला जो है अच्छे से हमें पूरे कटहल में मिक्स करना है। इसे मिक्स करने में थोड़ा टाइम लगता है, पर आप इसे अच्छे से बिल्कुल मिक्स करके इसे ढक्कन लगा के हम 15 से 20 मिनट तक लो फ्लेम में पकने देंगे। मैंने कटहल को कम से कम 20 मिनट तक लो फ्लेम में पकाया है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और ये पका है कि नहीं पका है इसके लिए हमें क्या करना है, इसका बीज उठाना है और उसे हम चाकू की मदद से कट करेंगे। ये देखिए कितने आराम से ये कट हो गया। इसका मतलब कटहल की सब्जी पक चुकी है। आप देख सकते हैं कटहल की सब्जी कितने मसालेदार बनी हुई है और दिखने में कितनी बढ़िया लग रही है और ये टेस्ट में भी बहुत अच्छी होती है। इसी तरीके से आप इस सब्जी को बनाएं और मुझे कमेंट में बताएं कि आपकी कटहल की सब्जी कैसी बनी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो इसी बात में मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thanks for watching.